आप चाहे होम में कर हो या ओफिस में काम करती हो आपका स्किन टाइप चाहे जैसा ली हो जो एक प्राब्लम हम सबको खलता है वह संटाइब तो चलिए अज इसे के बारे में बात करते हैं नमस्ते बिंदाज बाउं में आप सबका बहुत बहुत सागत मैं आपके सहली फिर से हाजर हूँ आप लोगों से कुछ यूसफूल टिप्स शेयर करने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और ताकि आपको मेरे अपकमी वीडियो के बार में प पूरा ध्यान अपने चेहरे को ही देते हैं जबकि भूल जाते हैं कि सबसे ज्यादा एक्स्पोस होने वाले पार्ट यानि कि हमारे पैर और हमारे हाथों को संटैंड हो रहे हैं और जब तक हमें इस बात का ध्यान आए तब तक बहुत देर हो जाता है तो आज मैं आपके लाई हूँ एक ऐसा टिप जिसने की आपका स्किन लाइटन एंड ब्राइटन हो जाएगा और सबसे बड़ी बात है कि आप इसको नहीं सिफ अपने हाथ और पैर में बल्कि बॉड़ी के किसी भी पार्ट में अराम से यूज कर सकते हो इसके लिए जो हमें दूनों ही बहुत इसी है तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए इसके लिए आपको जो भी सामान चाहिए वो बस इतने से हैं आपको चाहिए होगा दो नीमभू, ग्लिसरीन, कोकॉनट आल, रोज वाटर, एक कप प्लेइन वाटर, और मिक्सिंग के ल लेमन यानि नीमभू, इस ए नैचरल स्कीन ब्लीचिंग एजेंट, तुस इस वेरी गूट फोर स्कीन लाइटनिग और ब्राइटनिग, इट हेल्पस इन जेनरेशन अफ नीव सेल्स, यह मेलालेन कम करता है, जिससे के यूनिफर्म स्कीन टोन मेंटेन रहता है, इसमें साथ स्कीन में इलासिसिटी मेंटेन होता है, एंट वी गेट ए यूथफुल स्कीन, इस एक्स्ट्रेमली जेंटल ऑन स्कीन, इस एन एक्सलेंट मॉश्राइजर, यह हवा से पानी खीच के स्कीन के आउटर लेर्स पर रोकता है, तुस ब्लॉकिंग मॉश्चर, ग्लीसरन हे पीच लेवल ऑफ दी स्कीन, दस रेदूसिंग ड्राय स्कीन और रिंकल्स, रोज वाटर में काफी सारे गुन है, हजारों सालों से इसकी ब्यूटी प्रोड़क्स में यूज किया जा रहा है, इसमें अंटी इंफ्लेमेटरी, अंटी बैक्टिरियल, अंटी सेप्टिक और एजिंग प्रोपर्टिज है, इसमें पागे अंटी अक्सिदेंट्स हमारे सल्स को डैमेज होने से बचाता है और हमारे रंगत को निखाता है, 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 और हमारे रंगत को निखात तू दे स्किन ये हमारे स्किन के डीप लेर्स में जाके इन्फेक्शन को रोकता है और रंगत निखारता है इट इस अन अल्टिमेट ब्यूटी एन्हेंसर और अन एक्सलेंट कंडिशिनर टू दे स्किन दो निम्बू को काटके उसको डीशिट कर ले फिर उसका रस निकाल ले अब इसमें टू टेबल स्पून कोकुनाट ओल वन टेबल स्पून ग्लिसरिन और थ्री टेबल स्पून रोज वाटर मिला ले अब इसमें एक कप प्लेइन वाटर मिलाए इसको अच्छे से स्ट्रेइन कर ले ताकि कोई सीट या और कोई फाइबर पार्टिकल ना रहे तैयार यू कैन उस इट विद अफ आफ अफ एक कॉटन बॉल और पूट इट इन इन स्प्रे बॉटल उकनट ओयल और ग्लीसरेन आपके स्कीन को तब भी डार्क करता है जब आप इसे लगा के सन में निकलते हो इसलिए इट इस बेस्ट कि आप इसको नाइट टाइम में ही यूज करो क्योंकि ये सारी इंग्रेडियंट्स आपके स्कीन के डीट में जाके अपना असर करेगा इसलिए इसको थोड़ा सा टाइम दीजिए यूज देस फॉर 3-4 विक्स और फिर कमाल देखिए आप ये आज ही बनाए और यूज करना शुरू करें फिर कुछ दिनों बात आप खुद ही मुझे थैंक्यू कहोगे